नमस्कार, welcome to my Gh Care channel. My dear friends, हमारे जो यूट्यूब फैमिली है उसमें बहुत सारी महिलाएं हैं, उन्होंने फिर एक सवाल किया है। मैं आपको बताऊं कौन सा सवाल है। प्रोस्ट-, progesterone, जी हाँ, उन्होंने किया है। एक है अंकिता कुमारी, उन्होंने सवाल किया है कि progesterone क्या है और progesterone हार्मोन की कमी से कौन सी बीमारी होती है। ठीक है, मैं आपको जवाब बता रहा हूं, सुन ले बात। सबसे पहले महिलाओं के शरीर में progesterone हार्मोन एक प्रकार की हार्मोन होती है, अगर उनकी कमी हो जाए तो क्या होगा, इनको भी जानना पड़ेगा। My dear friends, महिलाओं के शरीर में progesterone हार्मोन कम होने पर कई प्रकार की समस्याएं आ सकती है। progesterone हार्मोन महिलाओं और पुरुष दोनों में होता है। सबसे पहली बात तो यह जान लो आप, यह नहीं सोचना है कि सिर्फ महिलाओं में होती है। progesterone हार्मोन महिलाओं और पुरुषों दोनों में होता है। यह महिलाओं की pregnancy, मासिक धर्म यानी कि पीरियड से जुड़ा होता है, साथ ही पुरुषों में यह स्पर्म काउंट से जुड़ा हुआ होता है। समझ में आ गया? अगर कोई महिला कंसीव करना चाहती है तो उसके शरीर में progesterone हार्मोन का मात्रा का होना बहुत जरूरी है। जी हां, अगर वो गर्भाधारण होना चाहती है तो ठीक है, <clears throat> तो उसके शरीर में progesterone हार्मोन का पर्याप्त मात्रा में होना तो बहुत जरूरी है। यानी गर्भावस्था के लिए महिलाओं को progesterone हार्मोन की जरूरत अक्सर होती है, अक्सर क्या होनी है। लेकिन जब शरीर में progesterone का स्तर कम हो जाता है तो महिलाओं को कई तरह की दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। आइए जानते हैं महिलाओं के शरीर में progesterone हार्मोन की कमी पर क्या-क्या लक्षण होते हैं, क्या-क्या समस्याएं आती है। वीडियो को लास्ट तक देखना ही पड़ेगा। सबसे पहला प्रॉब्लम होगा हॉट फ्लैशेस की समस्या। जब महिलाओं के शरीर में progesterone हार्मोन का स्तर कम होता है तो उन्हें हॉट फ्लैशेस की समस्या का सामना करना पड़ सकता है। इसकी वजह से आपको छाती में दर्द, गर्दन या चेहरे पर अचानक से गर्मी का अनुभव होना, हॉट फ्लैशेस की वजह से त्वचा लाल हो सकता है। दरअसल जब आपके शरीर में progesterone हार्मोन कम होता है तो फिर क्या होगा, एस्ट्रोजन हार्मोन का स्तर बढ़ने लग जाएगा। इसकी वजह से आपको हॉट फ्लैशेस की समस्या हो सकती है। दूसरा है डिप्रेशन या चिंता। महिलाओं में progesterone हार्मोन की कमी होने पर आपको डिप्रेशन या चिंता हो सकती है। जब शरीर में progesterone का स्तर कम होता है तो क्या होगा, चिड़चिड़ापन या चिंता का अनुभव हो सकता है। इसके अलावा progesterone की कमी से नींद की समस्या, यानी कि नींद नहीं आएगा। <clears throat> अगर आप अक्सर ही तनाव या चिंता में रहते हैं तो आपको progesterone हार्मोन की जांच तो करवा लेनी चाहिए, चाहे वो महिला हो चाहे वो पुरुष हो। जी हां। उसके बाद है कंसीव न कर पाना। अगर महिलाओं के शरीर में progesterone की कमी हो गई तो आपको कंसीव करने में दिक्कत हो सकती है, मतलब गर्भधारण करने में दिक्कत होगी। progesterone की कमी गर्भपात और बांझपन का कारण बन सकता है, यानी progesterone की कमी होने पर आपको गर्भवती होने में दिक्कत होगी। अगर आप प्रेग्नेंट होना चाहती हो और अपने शरीर में progesterone का स्तर अगर कम है तो उसको जांच करवाएं और जो progesterone का स्तर है उसको बढ़ाएं, तभी आप कंसीव कर पाएंगी। दूसरा है अनियमित मासिक धर्म हो जाना। progesterone की कमी होने पर आपको अनियमित Periods की समस्या हो सकती है। वैसे तो मासिक धर्म चक्र लगभग 28 दिनों का होता है, लेकिन कुछ लोगों को Periods कई कई दिनों के बाद होता है। ऐसे में अक्सर लड़कियों को चिंता होने लगती है। यह progesterone का स्तर कम होने का तो संकेत नहीं, यह भी हो सकता है। My dear friends, video बहुत ही जानकारी वाला है। इसी तरह की तमाम जानकारी आपको हमारा Gh Care channel ही देता है। तब तक हमारे वीडियोस पर मस्त रहिए, खुश रहिए और फिट रहिए। जय हिंद, जय भारत।